दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों घटना चक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है भारत के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन, जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं। इस वीडियो में हम भारत की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं से संबंधित सभी महत्वपूर्ण तथ्यों और प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं भारत की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। सबसे पहले जानेंगे हम नर्मदा घाटी परियोजना से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं और प्रश्न हैं उनके बारे में। दोस्तों नर्मदा भारत की पांचवी सबसे बड़ी नदी है और सबसे पहले 1945-46 में नर्मदा बेसिन में सिंचाई, विद्युत उत्पादन और बाढ़ नियंत्रण के लिए एक विस्तृत कार्य योजना तैयार की गई थी और इस परियोजना के अंतर्गत 30 बड़ी, जिनमें 10 नर्मदा नदी पर और 20 उसकी सहायक नदियों पर 135 मध्यम और 3000 छोटे बांध और बैराज बनाए जाने की घोषणा की गई थी। दोस्तों सरदार सरोवर परियोजना का निर्माण गुजरात राज्य में नर्मदा नदी पर नौगांव के पास आधार तल से एक मीटर ऊंचे बांध से किया गया है और आप जान लीजिए कि इसका पूर्ण जलाशय स्तर एक सौ अड़तीस दशमलव छः आठ मीटर यानी 455 फीट है। इसमें इससे कुल 1450 मेगावाट जल विद्युत का उत्पादन किया जाता है। सरदार सरोवर बांध से नर्मदा नदी के जल जल का पैंसठ दशमलव एक आठ प्रतिशत जो हिस्सा है मध्य प्रदेश को प्राप्त होता है, जबकि गुजरात को बत्तीस दशमलव एक चार प्रतिशत हिस्सा प्राप्त हो रहा है। परियोजना से उत्पादित विद्युत में से सर्वाधिक सत्तावन प्रतिशत विद्युत की आपूर्ति मध्य प्रदेश को और इसके बाद महाराष्ट्र को की जाती है। तो सरदार सरोवर से मध्य प्रदेश को सर्वाधिक लाभ मिलता है, ये जान लीजिए। और सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित होने वाले राज्यों में गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश शामिल हैं। दोस्तों सरदार सरोवर परियोजना का विरोध करने के उद्देश्य से फरवरी 1986 में समाज वैज्ञानिक मेधा पाटेकर ने महाराष्ट्र के धुले जिले में नर्मदा धारणग्रस्त समिति की स्थापना की थी और उन्नीस सौ नवासी में अनेक स्थानीय संगठनों के विलय के साथ इसका नाम नर्मदा बचाओ आंदोलन किया गया था। तो आइए प्रश्नों पर देखते हैं। पहला प्रश्न है, सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित होने वाले राज्य कौन से हैं? तो याद रखिए गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान ये सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित होने वाले राज्य हैं। दोस्तों सरदार सरोवर परियोजना का निर्माण गुजरात राज्य में नर्मदा नदी पर नौगांव के पास आधार तल से एक मीटर ऊंचे बांध से किया गया है और इस परियोजना से लाभान्वित होने वाले राज्यों में गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश शामिल हैं।
अगला प्रश्न है, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया जा रहा है? तो आप जानते हैं कि ये नर्मदा नदी पर बनाया गया बांध है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी सरदार सरोवर परियोजना से संबंधित है? तो ये नर्मदा नदी है। अगला प्रश्न है, सरदार सरोवर से सर्वाधिक लाभ किस राज्य को मिलता है? तो सही उत्तर मध्य प्रदेश को। सरदार सरोवर बांध से नर्मदा नदी के जल का पैंसठ दशमलव एक आठ प्रतिशत हिस्सा मध्य प्रदेश को प्राप्त होता है, जबकि गुजरात को बत्तीस दशमलव एक चार प्रतिशत प्राप्त होता है। और परियोजना से उत्पादित विद्युत में सबसे अधिक सत्तावन प्रतिशत विद्युत की आपूर्ति मध्य प्रदेश को, इसके बाद सत्ताईस प्रतिशत की आपूर्ति महाराष्ट्र को की जा रही है। तो सबसे अधिक लाभ सरदार सरोवर परियोजना से मध्य प्रदेश राज्य को होता है। अगला प्रश्न है, कौन सरदार सरोवर परियोजना के विरोध में है? तो यहाँ पर विकल्पों में से सही उत्तर मेधा पाटेकर हो जाएगा। सरदार सरोवर परियोजना का विरोध करने वाले जो उद्देश्य से फरवरी 1986 में समाज विज्ञानी मेधा पाटेकर ने महाराष्ट्र के धुले जिले में नर्मदा धारणग्रस्त समिति की स्थापना की। उन्नीस सौ नवासी में अनेक स्थानीय संगठनों के विलय के साथ इस संगठन का नामकरण नर्मदा बचाओ आंदोलन किया गया था। अगला प्रश्न है, कौन सा बांध नर्मदा नदी पर नहीं है? आपको बताना है। बरगी, ओंकारेश्वर, इंदिरा सागर या बाण सागर? तो सही उत्तर बाण सागर। दोस्तों, नर्मदा नदी पर निर्मित होने वाले तीस बांधों की श्रृंखला में बरगी, ओंकारेश्वर और इंदिरा सागर शामिल हैं। बाण सागर बांध आप जान लीजिए नर्मदा नदी पर नहीं बल्कि सोन नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? आपको बताना है। तो ये नर्मदा नदी पर है। अगला है, निम्नलिखित जलाशयों में किस एक में मध्य प्रदेश का हरसूद कस्बा जलमग्न हुआ था? तो सही उत्तर इंदिरा सागर से। दोस्तों, हरसूद मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में है। ये कस्बा था जो इंदिरा सागर बांध बनने के कारण 2004 में डूब गया। अगला प्रश्न है कि ओंकारेश्वर परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस एक से संबद्ध है? आपको बताना है। तो सही उत्तर नर्मदा नदी से। ओंकारेश्वर परियोजना मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में नर्मदा नदी पर है। ओंकारेश्वर परियोजना एक बहुउद्देशीय परियोजना है जिसकी विद्युत ऊर्जा स्थापित क्षमता 520 मेगावाट और वार्षिक सिंचाई एक दशमलव चार सात लाख हेक्टेयर के कृषि कमांड क्षेत्र में दो दशमलव तीन आठ लाख हेक्टेयर है। ओंकारेश्वर परियोजना में विद्युत का उत्पादन इंदिरा सागर परियोजना से नियंत्रित जल को छोड़े जाने से सीधा संबंधित है, इसलिए ये इंदिरा सागर परियोजना के लाभान्वितों में से एक है। <clears throat> अगला प्रश्न है, नर्मदा बचाओ आंदोलन किस बांध की ऊंचाई बढ़ाने के निर्णय का विरोध कर रहा है? तो उत्तर है सरदार सरोवर बांध का। नर्मदा बचाओ आंदोलन दोस्तों सरदार सरोवर बांध की ऊंचाई बढ़ाने का विरोध कर रहा है। और आप जान लीजिए नर्मदा घाटी परियोजना मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है। अब आइए देखते हैं दोस्तों भाखड़ा नंगल बांध, जो बहुत ही महत्वपूर्ण बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है भारत की, इससे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को। दोस्तों भाखड़ा नंगल बहुउद्देशीय परियोजना पंजाब, हरियाणा और राजस्थान राज्यों का संयुक्त उपक्रम है। इसके अंतर्गत भाखड़ा और नांगल के पास सतलज नदी पर दो बांधों का निर्माण किया गया है। भाखड़ा बांध का निर्माण कार्य उन्नीस में पूरा हुआ। ये बांध सतलज नदी पर बनाया गया है और भाखड़ा बांध के जलाशय को गोविंद सागर के नाम से जाना जाता है। भाखड़ा नंगल बांध का कमांड क्षेत्र हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान में विस्तारित है। प्रश्नों पर आते हैं कि भाखड़ा नंगल एक संयुक्त परियोजना है किसकी? तो उत्तर है पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य समूह भाखड़ा नंगल परियोजना से जल प्राप्त करता है? तो आप जान लीजिए हरियाणा, पंजाब और राजस्थान ये राज्य समूह भाखड़ा नंगल परियोजना से जल प्राप्त करता है। अगला आसान सा प्रश्न है कि भाखड़ा नंगल बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो ये सतलज नदी पर बनाया गया है। अब आइए कावेरी नदी पर बने बांधों से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों तथ्यों को देखते हैं। दोस्तों जल विद्युत का विकास 19वीं शताब्दी के अंतिम दशक में शुरू हुआ। अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में दार्जिलिंग नगर को बिजली आपूर्ति के लिए सिद्रापोंग में जल विद्युत संयंत्र लगाया गया। ये भारत का सबसे पुराना जल विद्युत शक्ति संयंत्र है। कर्नाटक में कावेरी नदी पर स्थित शिवसमुद्रम में 1902 में भारत का दूसरा सबसे बड़ा सबसे पुराना जल विद्युत उत्पादन संयंत्र लगाया गया और कृष्ण राज सागर बांध कर्नाटक में कावेरी नदी पर स्थित है। कृष्ण राज सागर बांध की रूपरेखा एम विश्वेश्वरैया ने बनाया था और कृष्ण <clears throat> राज सागर बांध के पास वृंदावन उद्यान स्थित है। कावेरी नदी जल विवाद में शामिल राज्य तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल और पुडुचेरी हैं और 2018 के सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के अनुसार कावेरी नदी की कुल 740 यानी 726 प्लस 14 TMC thousand million cubic feet विश्वसनीय मात्रा से कर्नाटक को दो सौ चौरासी दशमलव सात पाँच टीएमसी, केरल को 30 टीएमसी फीट और तमिलनाडु को चार सौ चार दशमलव दो पाँच फीट और पुडुचेरी को सात टीएमसी फीट जल आवंटित किया गया है।
प्रश्न पर आते हैं कि कौन सा भारत का सबसे पुराना जल शक्ति उत्पादन केंद्र है। देखिए, मयूराक्षी, मचकुंड, पल्लीवाशर या शिव समुद्रम। तो विकल्प के अनुसार शिव समुद्रम। दोस्तों, जल विद्युत का विकास 19वीं शताब्दी के अंतिम दशक में हुआ था। अठारह सौ सत्तानवे में दार्जिलिंग नगर को बिजली की आपूर्ति के लिए राज्य विद्युत उत्पादन संयंत्र लगाया गया था और कर्नाटक में कावेरी नदी पर स्थित शिव समुद्रम में 1902 में भारत का दूसरा सबसे पुराना जल विद्युत उत्पादन संयंत्र लगाया गया था। तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला है शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना स्थित है कहाँ पर, आपको बताना है। तो सही उत्तर कर्नाटक में। अगला है दोस्तों, कावेरी नदी जल बंटवारे का विवाद किन राज्यों से संबंधित है, आपको बताना है। तो तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल और पुडुचेरी से संबंधित है कावेरी नदी जल बंटवारा। अगला प्रश्न है दोस्तों, तमिलनाडु और कर्नाटक का जल विवाद संबंधित है किससे? तो सही उत्तर तमिलनाडु और कर्नाटक का जल विवाद कावेरी नदी से संबंधित था। <clears throat> नागार्जुन सागर बांध से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को देखते हैं। नागार्जुन सागर बहुउद्देशीय परियोजना कृष्णा नदी पर स्थित है। ये परियोजना उन्नीस सौ सड़सठ में पूरी हुई। ये परियोजना आंध्र प्रदेश और नवगठित तेलंगाना दोनों राज्यों में विस्तारित है। ये तेलंगाना के नलगोंडा जिले और आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले के मध्य निर्मित है। इस परियोजना के माध्यम से नलगोंडा, प्रकाशम, खम्मम और गुंटूर जिलों में सिंचाई व्यवस्था उपलब्ध होती है। नागार्जुन सागर बांध की ऊंचाई लगभग 125 मीटर है। नागार्जुन सागर बांध के जलाशय में ग्यारह हज़ार चार सौ बहत्तर मिलियन क्यूबिक मीटर पानी भंडारण की क्षमता है और इस परियोजना के तहत लगभग 1450 मीटर लंबा एक चिनाई बांध बनाया गया है। ये विश्व का सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा चिनाई बांध है और बांध की कुल लंबाई पंद्रह हज़ार नौ सौ छप्पन फीट यानी चार हज़ार आठ सौ तिरसठ मीटर है। <clears throat> देखिए, पहला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में नागार्जुन सागर परियोजना स्थित है? तो आप जान लीजिए कि ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। नागार्जुन सागर परियोजना ये आंध्र प्रदेश की सबसे बड़ी परियोजना थी कृष्णा नदी पर, लेकिन वर्तमान में राज्य विभाजन के बाद ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्य दोनों की जो है महत्वपूर्ण बहुउद्देशीय परियोजना है। अगला प्रश्न है, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? तो ये कृष्णा नदी पर, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। नागार्जुन सागर स्थित है कहाँ पर? तो कृष्णा नदी पर स्थित है, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नागार्जुन सागर बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर है? तो ये कृष्णा नदी पर है।
अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, नागार्जुन सागर बहुउद्देशीय परियोजना कृष्ण नदी पर है, तो ये कृष्णा नदी पर स्थित है। नागार्जुन सागर बांध कहाँ पर है? तो ये आंध्र प्रदेश और वर्तमान में तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों ही राज्यों में नागार्जुन सागर बांध विस्तारित है। अब आगे आइए दोस्तों, हीराकुंड बांध, इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं और प्रश्न हैं उनको देखते हैं। <clears throat> दोस्तों आप जान लीजिए, हीराकुंड बांध ओडिशा राज्य में महानदी पर बनाई गई बहुउद्देशीय परियोजना है। इस परियोजना का निर्माण 1948 में शुरू हुआ, उन्नीस सौ सत्तावन में पूरा हुआ। हीराकुंड बांध संबलपुर से 15 किलोमीटर उत्तर में लगभग इकसठ मीटर यानी 200 फीट ऊंचा और 4801 मीटर मुख्य बांध की लंबाई है और ये दुनिया का सबसे लंबा बांध है। इस बांध की कुल लंबाई 25.8 किलोमीटर है और इस बांध से लगभग 10 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई की जा रही है। प्रश्नों पर आते हैं, हीराकुंड बांध कौन सी नदी पर बनाया गया है, आपको बताना है। <clears throat> तो सही उत्तर है हीराकुंड बांध महानदी पर बनाया गया है। हीराकुंड बांध ओडिशा राज्य में महानदी पर बनाई गई बहुउद्देशीय परियोजना है। ये संबलपुर से 15 किलोमीटर उत्तर में लगभग इकसठ मीटर यानी 200 फीट ऊंचा, अड़तालीस सौ एक मीटर जो है लंबा विश्व का सबसे लंबा बांध है। लेकिन इस बांध की कुल लंबाई 25.8 किलोमीटर है। इस बांध से लगभग 10 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई की जाती है। महानदी पर निर्मित बांध का नाम क्या है? तो उत्तर है हीराकुंड बांध, ये महानदी पर स्थित है। अब आइए चंबल घाटी परियोजना से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को देखते हैं। चंबल नदी मध्य प्रदेश के महू के समीप विंध्यन श्रेणी के जानपाव पहाड़ी से निकलती है। इटावा के समीप ये यमुना में मिलती है। चंबल नदी पर निर्मित चंबल परियोजना राजस्थान और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। इस परियोजना के अंतर्गत गांधी सागर बांध मध्य प्रदेश, राणा प्रताप सागर बांध और जवाहर सागर बांध राजस्थान में निर्मित किए गए हैं और गांधी सागर बांध चंबल घाटी की चार परियोजनाओं में से प्रथम परियोजना है। मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में स्थित ये बांध बासठ दशमलव एक सात मीटर ऊंचा है। इस बांध का शिलान्यास उन्नीस सौ चौवन में हुआ और निर्माण कार्य उन्नीस सौ सत्तावन से प्रारंभ होकर नवंबर 1960 में पूरा हुआ। राणा प्रताप सागर बांध राजस्थान राज्य में स्थित है और राजस्थान राज्य में कोटा से 30 किलोमीटर दूर जवाहर सागर बांध का निर्माण किया गया है। <clears throat> प्रश्नों पर आते हैं दोस्तों, चंबल नदी पर कौन सा बांध निर्मित है? इंदिरा सागर, सरदार सरोवर, गांधी सागर या भाखड़ा? तो सही उत्तर गांधी सागर। चंबल नदी पर निर्मित चंबल परियोजना राजस्थान और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। इस परियोजना के अंतर्गत गांधी सागर बांध मध्य प्रदेश, राणा प्रताप सागर बांध और जवाहर सागर बांध राजस्थान में निर्मित किए गए हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नदी घाटी परियोजनाओं में से किस एक का लाभ एक से अधिक राज्य को प्राप्त होता है? ऑप्शन है चंबल घाटी, मयूराक्षी, शरावती या हीराकुंड। तो दोस्तों, चंबल नदी घाटी परियोजना से राजस्थान और मध्य प्रदेश लाभान्वित होते हैं। मयूराक्षी परियोजना से पश्चिम बंगाल और झारखंड, हीराकुंड बांध से ओडिशा और शरावती बांध से कर्नाटक राज्य को लाभ प्राप्त होता है। तो चंबल घाटी परियोजना और मयूराक्षी परियोजना, इन दोनों ही परियोजनाओं से एक से अधिक राज्य लाभान्वित होते हैं। अगला प्रश्न है, गांधी सागर बांध निम्नलिखित में से किस एक का भाग है? तो सही उत्तर है चंबल परियोजना का। गांधी सागर बांध चंबल घाटी की चार परियोजनाओं में से प्रथम परियोजना है। मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में स्थित ये बांध बासठ दशमलव एक सात मीटर ऊंचा है। इस बांध का शिलान्यास उन्नीस सौ चौवन में हुआ। निर्माण कार्य वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में शुरू होकर नवंबर 1960 में पूरा हुआ। तो सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन चंबल घाटी योजना से संबंधित नहीं है? आपको बताना है। सही उत्तर का चयन कूट से करना है। गांधी सागर, जवाहर सागर, गोविंद सागर और गोविंद बल्लभ पंत सागर। तो किसका संबंध है जो है चंबल घाटी परियोजना से नहीं है? गोविंद सागर और गोविंद बल्लभ पंत सागर, यानी तीन और चार का संबंध ये चंबल घाटी परियोजना से नहीं है। गोविंद सागर हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी पर भाखड़ा नंगल बांध से संबंधित है। गोविंद बल्लभ पंत सागर उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में रिहंद नदी पर है। गांधी सागर मध्य प्रदेश और जवाहर सागर राजस्थान में जो है ये चंबल घाटी योजना से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा जलाशय चंबल नदी पर बना है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा राणा प्रताप सागर। राणा प्रताप सागर का निर्माण चंबल नदी पर हुआ है। ये राजस्थान में रावत भाटा में स्थित है। जलाशय का निर्माण राणा प्रताप सागर बांध का निर्माण करके किया गया है और इसका निर्माण उन्नीस सौ तिरपन में शुरू हुआ और 1970 में इसका निर्माण पूरा हुआ था। अब आइए एक महत्वपूर्ण परियोजना टिहरी बांध परियोजना के बारे में जानते हैं। टिहरी बांध परियोजना का निर्माण भागीरथी यानी गंगा नदी पर भागीरथी और भिलांगना के संगम के थोड़ा आगे उत्तराखंड के टिहरी जिले में किया गया है। इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य भागीरथी और भिलांगना नदियों के अतिरिक्त जल संग्रह करके सिंचाई, बाढ़ नियंत्रण और विद्युत उत्पादन करना है। इस परियोजना को आयोग की योजना आयोग की स्वीकृति 1972 में प्राप्त हो गई थी, लेकिन निर्माण कार्य 1978 से प्रारंभ हुआ। इस परियोजना के लिए टिहरी जल विद्युत विकास निगम यानी टीएचडीसी की स्थापना की गई है। टिहरी बांध देश का सबसे ऊंचा बांध 260.5 मीटर है और टिहरी बांध परियोजना का विरोध के मुख्य कारण इसके भूकंप प्रवण क्षेत्र में स्थिति और पर्यावरण को क्षति तथा लोगों के विस्थापन है।
अगला है टिहरी बांध उत्तराखंड प्रदेश में निर्माण किया जा रहा है कहाँ पर? तो ये आप जान लीजिए टिहरी बांध का निर्माण भागीरथी नदी पर किया गया है। टिहरी बांध और जल विद्युत परियोजना का निर्माण भागीरथी नदी पर हुआ है। ये भागीरथी और भिलांगना के संगम के आगे उत्तराखंड के टिहरी जिले में निर्मित है। अगला प्रश्न है, टिहरी जल विद्युत योजना किन नदियों पर बनाई गई है? तो उत्तर है भागीरथी और भिलांगना नदियों पर। अगला है, टिहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स किस नदी पर अवस्थित है? आपको बताना है। तो सही उत्तर भागीरथी नदी पर। अगला प्रश्न है, टिहरी बांध बना है कहाँ पर? तो सही उत्तर टिहरी बांध गंगा नदी पर बना है और ये उत्तराखंड राज्य में टिहरी के निकट भागीरथी नदी पर बना है। भागीरथी विकल्प में न होने के कारण इसका उत्तर गंगा हो जाएगा। भागीरथी गंगा की मूल नदी है। विकल्प डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। यहाँ पर आप देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि चित्र में दिए गए टिहरी बांध के अवस्थान को चिन्हित किया गया है ए, बी, सी या डी से। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी। यहाँ पर सी जो है ये टिहरी बांध का स्थान है। तो आप जान लीजिए दोस्तों, सी जो है ये स्थल टिहरी गढ़वाल के मानचित्र को देखने से कि ए अवस्थान पर भागीरथी और भिलांग बी पर बी अवस्थान भिलांगना नदी पर, इन दोनों नदियों के सम्मिलन बिंदु पर टिहरी डैम का निर्माण किया गया है, जिसको बिंदु सी से चिन्हित किया गया है। आगे आइए अंत में देखते हैं डीबीसी यानी दामोदर वैली परियोज प्रोजेक्ट से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। दामोदर नदी हुगली की प्रमुख सहायक नदी है। दामोदर नदी में आने वाले बाढ़ और प्रदूषण के कारण इसे बंगाल का शोक कहा जाता था। इस परियोजना की रूपरेखा संयुक्त राज्य अमेरिका की टेनेसी घाटी परियोजना के आधार पर की गई थी और दामोदर घाटी निगम की स्थापना 1948 में की गई। मैथान बेल पहाड़ी और तिलैया बांधों का निर्माण दामोदर की सहायक नदी बराकर पर दामोदर नदी घाटी परियोजना के प्रथम चरण में किया गया है। दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत तिलैया बांध कोडरमा जिले में बराकर नदी पर बनाया गया। इसका निर्माण कार्य उन्नीस सौ तिरपन में पूरा हुआ। कोनार बांध कोनार नदी पर हजारीबाग जिले में दामोदर के संगम से 24 किलोमीटर पूरब में स्थित है। इसका निर्माण 1955 में हुआ था और मैथान बांध बराकर नदी पर धनबाद झारखंड में बनाया गया है। मैथान बांध का निर्माण उन्नीस सौ सत्तावन में पूरा किया गया। पंचेत हिल बांध दामोदर नदी पर मैथान बांध से 20 किलोमीटर दक्षिण में धनबाद झारखंड में है। इसका निर्माण वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में पूरा हुआ था।
और दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत दुर्गापुर बैराज से दो नहरें निकाली गई हैं। इन नहरों से बर्धमान, हुगली और हावड़ा जिले की भूमि सिंचित होती है। प्रश्नों पर आइए देख लेते हैं, तिलैया बांध किस नदी पर स्थित है? तो तिलैया बांध बराकर नदी पर स्थित है। दोस्तों, तिलैया बांध झारखंड के कोडरमा जिले में बराकर नदी पर निर्मित है। इसका निर्माण वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था। इस बांध की लंबाई तीन सौ छाछठ मीटर है और इस बांध के द्वारा सिंचाई तथा जल विद्युत उत्पादन किया जाता है। <clears throat> अगला प्रश्न है, मैथान बेल पहाड़ी और तिलैया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं, आपको बताना है। तो सही उत्तर बराकर नदी। मैथान बेल पहाड़ी और तिलैया बांधों का निर्माण दामोदर की सहायक नदी बराकर पर दामोदर नदी घाटी परियोजना के प्रथम चरण में किया गया है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन और कारण है। कथन है, दामोदर घाटी कारपोरेशन के विकास के पूर्व दामोदर नदी पश्चिम बंगाल में दुख की नदी या शोक की नदी मानी जाती थी। बिल्कुल सही है। कारण है, दामोदर अपने ऊपरी भाग में तीव्रता से प्रवाहित होती है तथा निचले भाग में इसका बहाव बहुत धीमा हो जाता है। तो ये आप देखिए, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। दोस्तों, आप जान लीजिए, दामोदर नदी अपने ऊपरी भाग में तीव्रता से प्रवाहित होने के कारण इस क्षेत्र के लिए दुख का कारण बनती थी, जबकि निचले क्षेत्र में पानी का बहाव अपेक्षाकृत कम होता था। बहाव कम होने के बावजूद पानी की अत्यधिक मात्रा नदी बंध को तोड़कर निचले क्षेत्र में बाढ़ का कारण बनती थी। दामोदर घाटी निगम की स्थापना के बाद निर्मित अनेक बांधों के फलस्वरूप तबाही की प्रवृत्ति काफ़ी कम हो गई है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो भारत के भूगोल के अंतर्गत भारत की प्रमुख नदी घाटी परियोजनाओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।